तो वहीं आपको बताएं कि महिंद्रा ग्रूप के चेर्मेन आनंद महिंद्रा सोशल मीडिया प्लाट्फॉर्म एक्स पर काफी आक्टिव रहते हैं आए दिन अपने एक से बढ़का रेक पोस्ट के जरिये लोगों का ध्यान खीच दे रहते हैं आनंद महिंद्रा ने हाल ही में उस लड़की को नौकरी की पेशकर्ष की है जिसने एलेक्सा की मदद से खुद को और अपनी छोटी भतीजी को बंदर के हमले से बचाया जियां ये कि छोटी सी बच्ची ने एलेक्सा की मदद से अपनी जान बचाई और अपनी 15 महीने की इस छोटी सी भानजी की भी जान बचाई और अब देखिए बड़ा अपडेट हम आपको दे रहे हैं इस मामले में महींद्रा ग्रूप के चैमेन आनंद महींद्रा जो कि सोचल मीडिया प्लाटवर्म एक्स पर पोस्ट कर रहे हैं और उस लड़की को नौकरी की पेशकर्श कर रहे हैं जिसने आज जिसकी चर्चा चारों तरफ हो रही है दरसल इनके घर में बंदर घुसाए थे और बंदरों को भगाने के लिए इस लड़की ने एक्सा को कमांड दी कि कुट्टे की आवाज निकालो एक्सा ने कुट्टे की तरह भुकना शुरू कर दिया और बंदर डर के मारे भाग गए अब इसके बाद इस बच्ची की चमकरतारी फोरी हैं मिसाल पेश कर रहे हैं इस लड़की की कि इसने अपनी सुजबूश दिखाते हुए एलेक्सा का सही इस्तमाल करते हुए अपनी जान बचाई और पंदरा महीने की इस बच्ची की भी जान बचाई जिसको आप अपी समय खेलते हुए देख रहे हैं इस पूरे मामले को आपको समझाते हैं इस रिपॉर्ट के जरिए उत्तर प्रदेश की नेकिता ने अपनी सुजबूश से पंदरा महीने की भती जी की जान कैसे बचाई जान है इस रिपॉर्ट में जैसे जैसे समय बदल रहा है वैसे वैसे टेक्नलोजी में भी बदलाव आता जा रहा है तक्नीक का अगर सही से इस्तिमाल किया जाए तो ये किसी वर्दान से कम नहीं है बस्ती में एक ऐसी ही घटना सामने आई जहां तक्नीक नहीं जान बचा ली अक्सर घरों में देखा जाता है कि कमांड देते ही स्पीकर से आवाज आती है जो भी कमांड दी जाती है एलक्सा स्मार्ट स्पीकर वैसा ही करने लगती है जो अमूमन आपके सवालों का जवाब भी देती है बस्ती में एलक्सा की मदद से बंदर डर कर भाग गए हो गया वो किचन में जाकर बढ़तन और खाने पीने का सामान उठाकर फेकने लगा बंदर को उत्पात मचाते देख दोनों बच्चिया सहम गई तो इस तरह टेकनलोजी की मदद से बच्चियों की जान बच गई हाला कि इस तकनीक के पहले साइड इफेक्ट भी दिखे है लेकिन सम्बंधित कंपनी ने खामिया दूर करने का दावा किया है एलेकसा एक वोईस असिस्टेंट है जो आर्टी फीशियल इंटेलिजन्स की मदद से बनाए गया है बस्ती से न्यूज एटीन के लिए हिवजुर रहमान की रिपोर्ट झाल